हेलो एवरीवन, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, कई बार गलती से तेल या घी गिर जाता है। ऐसे में लोग इसे अशुभ मानते हैं। तेल या घी का गिरना किसी अच्छी बात का संकेत नहीं माना जाता है। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि इसके प्रभाव से बचने के लिए क्या करना चाहिए, कौन से उपाय करने चाहिए। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है, अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं और पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन बटन प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो देख सकेंगे आप सबसे पहले। और जिन्होंने ये चैनल सब्सक्राइब कर दिया है उनका दिल से आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, ये आपका अपना चैनल है, इस चैनल के साथ जुड़े रहिएगा और अपना प्यार देते रहिएगा और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा ताकि कोई भी जानकारी छूट न जाए। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, भारतीय संस्कृति में कोई भी मांगलिक कार्य सरसों के तेल के बिना नहीं किया जाता है। खाने में स्वाद बढ़ाने से लेकर मालिश तक करने में सरसों के तेल का इस्तेमाल होता है। तेल को यानी कि ऑयल को शनि ग्रह का प्रतीक माना गया है। नवग्रहों में शनि को न्याय का देवता माना जाता है। अगर तेल गलती से गिर जाए तो कार्यों में बाधाएं आती हैं और धन हानि होने लगती है। ठीक इसी तरह घी जो है बृहस्पति का प्रतीक माना जाता है और बृहस्पति धर्म के देवता माने जाते हैं। घी का गिरना धर्म की हानि मानी जाती है। इसी वजह से घर के सदस्यों के बीच में मतभेद होने लगता है। अगर जाने अनजाने में फर्श पर यानी कि ज़मीन पर या फर्श पर तेल या घी गिर जाए तो उसे उसी बर्तन में उठाकर ना रखें जिससे वो गिरा है और ना ही इसका इस्तेमाल करें, वरना आपके कार्य में, आपके हर कार्य में बाधा आएगी। चाहे वो ऑयल, घी कितना भी महंगा हो या कितनी भी क्वांटिटी में गिर चुका हो, तो उस गिरे हुए तेल को या उस गिरे हुए घी को प्रयोग नहीं करना चाहिए। गिरा हुआ तेल उसी बर्तन में डालने या फिर इस्तेमाल करने से घर में दरिद्रता भी आ सकती है, इसलिए ऐसा करने से बचिएगा। तेल गिरने का दोष हटाने के लिए चावल या रोटी में वो तेल लगा लें और इसे किसी जानवर को खिला दें।
जो तेल या घी फर्श पर गिर जाता है, उसे उठाकर प्रयोग में ना करें। उसे किसी रोटी पर या चावल में मिक्स करके किसी जानवर को खिला दें। इससे ये दोष घर के बाहर निकल जाएगा और घर के किसी सदस्य पर नहीं आएगा। तो दोस्तों, आज का वीडियो मैं समाप्त करती हूँ। उम्मीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक लाइक कर सकते हैं और आगे बढ़ाकर अपनी फैमिली में, अपने फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि औरों को भी इससे लाभ प्राप्त हो। और अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आती है, यूज़फुल लगती हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन बटन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो देख सकेंगे आप सबसे पहले। और वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक आप खुश रहें, स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें और अपनों का भी ख्याल रखिएगा। जय श्री हरि, हर हर महादेव।